हलो फ्रेंड स्वागत है आपका योनिक मैडिसिन की एक और नई वीडियो में दोस्तो आज की इस वीडियो में हम सर्वत अजाज की बात करेंगे जो की एक योनानी दबा है और इसको हमदर्द कंपनी बनाती है दोस्तो ये एक योनानी दबा है यानि कि योनानी जड़ी बु vision कागर हम use देखें तो अगर किसी को कफ है और ये जो कफ है वो dry कफ है मतलब सुखी खासी है और बहुत जादा हो रही है तो उस condition में सर्बत ऐजाज के बहुत सारे फाइदे होते और guys ये जो medicine है वो consensus के जो मरीज होते हैं इनके लिए भी काफी फाइदे मन्द होती है तो गाईज जब भी किसी को खासी होती है गाईज यह जैसे की यह हमारे जो है लंग्स होते हैं माली जी हमारे लंग्स हैं और इसमें क्या होता है कि मरीज को खासी चलने की वज़ा से लंग्स के अंदर जो है इन्फेक्शन हो जा खांसी चलने की वज़ासे बलगम जमा हो जाता है और फेफडे जो है इन में टीवी होने की समस्या हो जाती है खराब होने लगते हैं और इसके लावा जो रैस्पीरेटरी ट्रेक्ट है ये जो है सूजने लगता है और सांस लेने में परिशानी होने लगती है रैस्पीरेटर खांसी आती है, मरीज को और सूखी खांसी की जो फ्रिक्वेंसी आ रही है, मतलब कि बार बार जो है सूखी खांसी आ रही है, तो ऐसी कंडिशन को सर्वत एजाद ठीक करता है, तो गयज यह इसके फाइदε हो जाते हैं और अगर हम इसका गंपोजीसन देखें, तो इसका यूनानी जड़ी बूटियों का रहता है, जो यूनानी जड़ी बूटियां होती हैं, उससे मिलाकर इसको सरवत की फॉर्वब्र में बनाये जाता है, जो की एक बहुत अच्छी रेमेडी हो जाती है गाईज और डोस की अगर हम बात कर लें तो इसकी जो डोस है दोस्तों ये एडल्ट में माली जी कोई बड़ा रोगी है एक एडल्ट पेशेंट है तो उसमें 10 से 15 ml सरवत को दिन में 2 बार सुभा और साम जो है हलके गुनगुने पानी के साथ में लेना होता है तो इस तरह से इसकी डोस रहती है गाईज और बच्चों को ये जो डोस है वो कम करके दी जा सकती है बट मैं आपको यही एड़ाइस करूँगा कि जब भी आप डोस लें तो एक बार अपने डॉक्टर की सलहा से लें डॉक्टर से कंसल्ट करके ही आपको डोस को लेना होता है गई साइड इफेक्ट की बात करें तो कोई साइड इफेक्ट नहीं करती है एक सेफ मैडिसन होती है और सेफटी डिफ्स की बात करें तो आपको बस ये ध्यान देना है कि जब भी इसको यूज करें इसकी सही डोज लें, recommended डोज लें और medicine को सही जगा इस्टोर करें जिससे खराब ना हो, धूल दूप, moisture से बचाएं इसके साथ ही बच्चों से बचा के रखें वो इसको गिरा ना दे, जादा इसको पी ना ले तो ये कुछ बातें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है और आपको ठंडी, तली, भुनी, मसालेदार चीजों से बचना है जिससे कि आपकी खासी जो है जल्दी से ठीक हो सके तो ये बहुत important point है जो आपको ध्यान रखना है तो इसका अगर हम price देखें तो ये आपको लगवग 80 रुपय का मिल जाता है तो आप इसको 80 रुपय में online pharmacy या फिर medical store वगेरा से खरीच सकते हैं तो ये थी आज की इस वीडियो में सर्वत एजाज के बारे में जानकारी आपको पसंद आएगी वीडियो अच्छा लगता है तो आप इसे लाइक और शेयर कर सकते हैं तो आप से फिर मिलेंगे एक नई वीडियो में तब तक के लिए जैहिंद